तो आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं योद्धा मूवी करके, जो एक काफी टाइम पहले जो थिएटर्स में आई थी, अभी ये थिएटर्स में नहीं है, हट चुकी है। इतना लेट इसका review क्यों कर रहा हूं मैं, इसके पीछे रीजन ये क्योंकि भाई साहब मैंने इसको थिएटर्स में नहीं देखा था, अब ओटीटी पे आ चुकी है तो ऑब्वियसली इसको देखना मतलब बनता था, मैं देखना चाह रहा था। इसका ट्रेलर मैंने देखा था, ट्रेलर खास पसंद नहीं आया था, इसलिए मैं इसको थिएटर्स में भी देखने नहीं गया था, वहीं स्किप कर दिया था। अब जब ओटीटी प्लेटफॉर्म पे आ चुके हैं, जब मेरे पास सब्सक्रिप्शन है अमेज़न के अमेज़न के प्राइम वीडियो के जब मेरे पास सब्सक्रिप्शन है, तो क्यों ना इस मूवी को देखा जाए। मैंने इसलिए इस मूवी को देखने की सोची। खैर इन सब चीजों को साइड में हटाते हैं, इस मूवी की कहानी पे हम फोकस करते हैं कि हमें इसमें क्या देखने को मिलने वाला है। अब इसकी जो कहानी है यार, Bollywood की हर दूसरी या तीसरी जो मूवी होती है उसकी तरीके की यूनिक कहानी है। मतलब सोचो, कॉमन नहीं, यूनिक कहानी है। इसमें क्या हमें देखने को मिल रहा है कि एक जो भारतीय सोल्जर है वो एक फाइट फ्लाइट के अंदर, एक प्लेन के अंदर यात्रा कर रहा है। अब उस फ्लाइट को हाईजैक कर लिया जाता है। अब कैसे उस फ्लाइट को वो बचाएगा, ये सब चीजें हमें इस मूवी में दिखाई जाती हैं। हाँ, काफी सारी चीजें हैं, हाईजैक क्यों किया गया, उसके पीछे रीजन क्या था, उससे पहले भी कुछ चीजें हो चुकी थी, वगैरह वगैरह वगैरह। तो एक भारतीय सोल्जर को कैसे अपोजिट रोल में दिखाया जाए, उसको कैसे दिखाया जाए कि भाई साहब इसने ही हाईजैक किया। खैर स्पॉइलर पे नहीं जाते हैं वरना गाली पड़ेगी। फिलहाल गाली क्यों पड़ेगी, क्योंकि काफी सारे लोगों ने तो इसको देख लिया होगा ना। और मूवी में ऐसे ऐसे सरप्राइज हमारे सामने आते हैं कि यार हमने हमारी लाइफ में आज तक ऐसे सरप्राइज, ऐसे मतलब मोड़ हमने देखे ही नहीं होंगे। मतलब इतने आश्चर्यचकित कर देने वाले ट्विस्ट हमारे सामने आते हैं, हैरान हो जाते हैं यार हम उन ट्विस्ट को देखते हैं। वाह, कितना ही दिमाग लगाया होगा यार इस मूवी को बनाने के लिए। और सच में मैं काफी ज्यादा शुक्रगुजार हूं कि मैंने एक तरीके से इस मूवी को मैं थिएटर्स में देखने नहीं गया। फिर मुझे लगता है कि यार मैं शुक्रगुजार हूं या फिर मैं दुर्भाग्यशाली हूं कि मैंने अमेज़न के ओटीटी प्लेटफॉर्म का सब्सक्रिप्शन ले रखा है। मतलब समझ में नहीं आ रहा मुझे, इस तरीके की मूवी को झेलना पड़ रहा है। सच में यार यहाँ पर जो हमें पेट्रोइज्म या राष्ट्रवाद हमें जो दिखाया जाता है वो कहीं पर भी ऐसा नहीं है कि आपके गूज़बम्प ला देगा या फिर आपके अंदर राष्ट्रवाद की भावना भर देगा। Bollywood मुझे नहीं लगता यार इस तरीके की Movies ही क्यों बनाता है जिसमें हमें लगे कि यार ये क्या वाहियात पना है। मतलब आप सोच कर देखियो, आप मतलब एक तरीके से आर्मी को देख रहे हो, सोल्जर को देख रहे हो, तो देश के लिए अपनी जान लगा रहे हैं। ये जो Bollywood जिस तरीके की मूवी बनाते हैं उसमें आपको इतनी सी भी फीलिंग नहीं होगी राष्ट्रवाद की। इस तरीके का फेक, नकली दिखावापन हमें देखने को मिल रहा है। सेम चीजें इस मूवी के अंदर हैं। और वो तो शुक्र है मेरे पास, जैसे हम थिएटर्स में देखने को जाते हैं तो हमारे पास स्किप करने का ऑप्शन नहीं होता, यहाँ पर है। मैंने काफी सारे जो इसके फाइटिंग सीन जो थे, इतने ज्यादा मतलब गुस्सा आ रहा था, बार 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 वही चीजें हमारे सामने हो रही है, वही फाइटिंग सीन, कोई नयापन हमें नहीं देखने को मिल रहा है। अरे भाई साहब शुरू से लेकर आखिर तक तो आप फाइटिंग ही सीन दिखा रहे हो, जिसके कारण हम किसी भी कैरेक्टर के साथ कनेक्ट नहीं हो पा रहे। यार इसमें दिखाने की कोशिश जरूर की गई है कि भैया एक इमोशनल एंगल भी है, लेकिन वो खाली नाम नाम का एक इमोशनल एंगल हम कह सकते हैं, उस पर कोई फोकस नहीं किया गया। इसमें सिर्फ शुरू से लेकर आखिर तक लड़ाई दिखाई जाती है, जिसमें हमें पता ही नहीं चलता कि इसकी कहानी ही क्या है। मतलब कहानी जितनी मैंने बता दी उतनी ही है, ज्यादा इसमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि दिमाग लगाओगे तो दिमाग खराब हो जाएगा। अब यहाँ पर Bollywood एक कदम, जैसे एक कदम क्या कहेंगे यार, Bollywood की तो हमेशा ये फितरत रहती है ना, वो पाकिस्तान को ऐसे दिखाएगा कि यार देखो यार पाकिस्तान तो भारत के साथ चाहता है, वो तो शांति चाहता है। मतलब वहां पर ये जो एक पाकिस्तान का पक्ष दिखाते हैं कि पाकिस्तान की सरकार अच्छी है, पाकिस्तान की आर्मी अच्छी है, बस कुछ लोग खराब हैं जो भारत और पाकिस्तान के रिश्ते को बनना नहीं चाहते। मतलब यार अपने बेटे के साथ कौन बिगाड़ के खुश है, वो तो है तो हमारा बेटा ही ना। तो सिंपल सी बात यह है, पाकिस्तान अपनी हरकतों से कभी बाज नहीं आए, वहां की सरकार कभी बाज नहीं, वहां की सेना कभी बाज नहीं आए। यार ये फेक चीज मत दिखाया करो। मानते हैं कि हमें मूवी के अंदर लॉजिक नहीं ढूंढने चाहिए, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ा है कि आप झूठ को सच करके दिखाओ, वहां पर लोगों के अंदर ऐसी गलत चीजें डालो कि जो एक्चुअल में है ही नहीं। पाकिस्तान अपनी हरकतों से कभी बाज नहीं आए। पाकिस्तान की धरती पे हमेशा टेररिज्म ही पनपता है, क्योंकि वो खुद उसको मतलब एक तरीके से पालन पोषण कर रही है उन टेररिज्म का। तो वो ये नहीं है कि कोई और तीसरा चौथा बंदा जाकर बोल रहा है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में हम कभी शांति समझौता नहीं होने देंगे। नहीं, वो खुद पाकिस्तान ही है, वहां की वो सरकार ही है, वहां की वो मिलिट्री ही ऐसी है। तो ये सब फेक चीजें मत दिखाया करो, जो मुझे इस मूवी में बहुत ज्यादा घटियापंती लगती है। तभी इस मूवी का फेल होना या फिर फ्लॉप होना मुझे नजर आता है। ये मूवी ज्यादा चली थोड़ा है यार। अभी मैंने इसमें बहुत सारी चीजें स्किप करके ही तो देखी हैं। इसके गाने मुझे कोई इतने खास पसंद नहीं आए। एक तरीके से जो गाना था किस्मत बदलती देखी है मैंने, जो पंजाबी सॉन्ग है वो मुझे वो बहुत ज्यादा पसंद आया, लेकिन इसके अंदर जहां पर यूज किया गया भाई साहब मैंने उसको स्किप किया है, वरना वो मेरा फेवरेट गाना है, अभी भी मैं सुनता हूँ, लेकिन ये वाला सॉन्ग कभी ना सुनूं मैं। इसके अलावा मूवी में जो एक दिखावा, एक नकली पेट्रोइज्म, राष्ट्रवाद हमें देखने को मिल रहा है, जो इसको फ्लॉप और बनाता है। उसके अलावा इसमें जो फेक प्रोपोगंडा या फिर कहेंगे कि पाकिस्तान के प्रति प्रेम हमें दिखाया गया, वो हमें नजर आता है कि इतना घटिया जो इसको फ्लॉप बनाता है। इसके अलावा जो इसके अंदर डायलॉग है वो कितने यार वाह क्या डायलॉग मारे हैं यार, सच में सुनकर कानों से खून आ जाए ऐसे डायलॉग हैं, वो इस मूवी को फ्लॉप बनाते हैं। तो मेरी तरफ से तो देखो यार, इस मूवी में जो मुझे अच्छा लगा वो इसका बैकग्राउंड था, थोड़ी बहुत स्टार्टिंग में फाइटिंग सीक्वेंस है वो मुझे ठीक लगे, बाकी मूवी मुझे कुछ अच्छा नहीं लगा। मेरी तरफ से तो इस मूवी को मैं देना चाहूंगा टू आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को मूवी कैसी लगी। हाँ, मूवी में आप कोई भी लॉजिक मत लगाना, क्योंकि आप काफी सारे ऐसे सीन होते हैं लास्ट के अंदर, मेरा मन है बात करने का, लेकिन कुछ चीजों को मैं लिमिट करके चल रहा हूं कि भाई आपको स्पॉइलर ना मिल जाए, आप वरना मुझे ही सुना देंगे। उस उसका मुझे काफी ज्यादा डर है और मैं नहीं चाहता कि किसी का इंटरेस्ट खराब हो जो इसमें नहीं बनने वाला है। खैर, इन सब चीजों को साइड में हटाते हुए अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि मूवी कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो क्या ही जरूरत है यार, कोई मतलब पढ़ाई पे ध्यान दे लो या फिर कुछ अच्छी चीजें देख लो, वो आपकी नॉलेज को बढ़ा, मतलब बढ़ाने में हेल्प करे। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।